हेलो फ्रेंड्स, चलिए मैं आपको फिर से एक और नए डिज़ाइन की लड्डू गोपाल जी के लिए ड्रेस बनाना बताऊंगी, जिसके लिए यहाँ पे मैंने ग्रीन लिया हुआ है और ये हल्का लाइट ऑरेंज लिया हुआ है। आप कोई भी कलर ये ले सकते हैं यहाँ पे। और देखिए मैंने यहाँ पे टेन नंबर सिलाई ली हुई है। तो ये मैं तीन से चार नंबर लड्डू गोपाल जी के लिए आपको ड्रेस बताऊंगी जो बनाने में बिल्कुल ईजी है। तो आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ ज़रूर LIKE करें, SHARE करें और COMMENT करके ज़रूर बताएं ये प्यारी सी ड्रेस हमारी आपको कैसी लगी। तो बहुत ही सिंपल तरीके से और बहुत ही इजी तरीके से सिलाइयों से आपको ड्रेस बताने वाले हैं जो बनाने में बिल्कुल ईजी है। तो आइए हम फंदे डाल लेते हैं। सबसे पहले फंदा हम यहाँ पे अपना ग्रीन कलर से डालेंगे। कलर कॉम्बिनेशन आप अपने हिसाब से इसमें ले सकती हैं, जो भी आपको पसंद है आप अपने हिसाब से कलर लगा के आप इसको बना सकती हैं। तो यहाँ पे मैं तीन से चार नंबर लड्डू गोपाल जी के लिए बाईस फंदा ले लेती हूँ। कई बार ड्रेसेस छोटी भी हो जाती हैं। तो ये देखिए मैं यहाँ पे इसी तरह से सिंपल सिंपल अपना बाईस फंदा डाल लेती हूँ। तीन नंबर लड्डू गोपाल जी के लिए आप बीस फंदा भी यहाँ पे ले सकते हैं। तो आइए इसी तरह से हम बाईस फंदा डाल के कंप्लीट करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे बाईस फंदा ले लिया है। इसके बाद हम ग्रीन कलर से एक सिलाई अपना इस तरह से बनाएंगे। ये देखिए, प्लीज़ आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपके पास हमारी वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचे। तो यहाँ पे आपको ये मैं ड्रेस बहुत ही सिंपल तरीके से और इजी तरीके से बताने वाली हूँ। बिगनर्स भी आराम से इसको इजी बना सकते हैं। तो चलिए एक सिलाई बना के यहाँ पे ये देखिए हम कंप्लीट कर रहे हैं बाईस फंदा डाल के। ये देखिए, इसके बाद हम अपना यहाँ पे दूसरा कलर ऐड कर देते हैं।
उल्टी साइड से मैंने इसमें कलर चेंज कर दिया है। तो पूरी सिलाई को यहाँ तक बना के कंप्लीट कर लेती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे दो सिलाइयाँ बना ली हैं, एक ग्रीन से बनाई है और एक मैंने दूसरे कलर से बना ली है। इसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे देखिए पहले फंदे को उतारेंगे और धागा अपनी तरफ करते हुए यहाँ पे हम फंदे से फंदा बढ़ा लेते हैं। ये देखिए इस तरह से, यानी कि मैं बाईस फंदा डाली हूँ तो मैं बीस फंदों पे अपना फंदा बढ़ा रही हूँ हर फंदे से। ये देखिए इस तरह से बहुत ही सिंपल तरीके से और इजी तरीके से आपको ये ड्रेस हम बता रहे हैं। तो देखिए मैं यहाँ पे हर फंदे से फंदा यहाँ तक लास्ट के एक फंदे रहने तक सभी पे फंदा बढ़ा लेती हूँ, यानी कि मैं बीस फंदों पे अपना फंदा बढ़ा के इसी तरह से कंप्लीट कर लेती हूँ। और उल्टी सिलाई को पूरा उल्टा बनाऊंगी, इसमें हमने कुछ नहीं करना है। और घेरे में आपको इसमें नेट बताऊंगी किस तरह से हमने नेट बनानी है। तो आइए मैं पहले अपना फंदा बढ़ा के कंप्लीट करती हूँ। अभी आपको हम चोली बता रहे हैं। ग्रीन धागे को हम यहीं पे कट कर देंगे, इसमें हम लास्ट में ही हम ग्रीन कलर को यूज करेंगे। तो चलिए मैं फंदे से फंदा बढ़ा के कंप्लीट कर लेती हूँ। तो देखिए मैं यहाँ पे तीन सिलाइयाँ बना चुकी हूँ, दो सिलाइयाँ बॉर्डर और एक सिलाई पे फंदा बढ़ा लिया है और यहाँ पे उल्टी सिलाई को भी कंप्लीट कर लिया है। अब ये देखिए यहाँ पे हम दो फंदा अपना उल्टा बना लेंगे इस तरह से और यहाँ पे मैं अपनी ये देखिए तीन सिलाइयाँ सीधा सीधा बनाऊंगी। इसके बाद मुझे कुछ नहीं करना है, तीन सिलाइयाँ अपना सीधा सीधा बना के कंप्लीट करूंगी। सातवीं सिलाई पे आपको दिखाएंगे, यानी कि तीन सिलाइयाँ हो चुकी हैं और तीन सिलाइयाँ सीधा सीधा बुन रहे हैं। इसके बाद आपको यहाँ पे फिर दिखाएंगे कि क्या करना, सातवीं सिलाई हमने कैसे बनानी है। ये देखिए ऐसे मैं बना के तीन सिलाइयाँ कंप्लीट कर लेती हूँ, यानी कि दोनों तरफ की यहाँ पे बारह सिलाइयाँ हो जाएंगी। दोनों साइड से गिनते हैं, जैसे कि एक सिलाई हम बना रहे हैं अब और इधर से गिनेंगे बुनेंगे तो यहाँ पे ये दो सिलाइयाँ हो जाएंगी।
तो आइए मैं यहाँ पे सीधी सीधी तीन सिलाइयाँ बना के कंप्लीट कर लेती हूँ। इसके बाद आपको फिर से दिखाती हूँ। तो चलिए कर लेती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे अपनी सीधी सीधी तीन सिलाइयाँ बना ली हैं, यानी कि यहाँ पे टोटल हमारी छः सिलाइयाँ हो चुकी हैं। तो यहाँ पे दोनों साइड से गिनते हैं तो बारह सिलाइयाँ मैंने बना ली हैं। ये देखिए, दोनों साइड की बारह सिलाइयाँ टोटल हो चुकी हैं। अब ये देखिए, यहाँ पे हम अपना बाजू के लिए फंदा हम इसमें फुल स्लिप बनाएंगे। तो देखिए किस तरह से फंदा हमने करना है। ये देखिए, एक, दो, तीन, दो फंदा मैंने उल्टा बना लिया है, बाकी के फंदे हम सीधे बना लेंगे। चार, तीन, चार, पाँच, छ, सात, सात फंदे कंधे के लिए बना लिए हैं। अब यहाँ पे हम अपना सेफ्टी पिन लेंगे, फुल स्लिप हम बनाएंगे। तो यहाँ पे मैं अपना बाजू के लिए फंदा, ये देखिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, सात फंदा मैंने अपना बाजू के लिए ले लिया है। ये देखिए, इसके बाद हम यहाँ पे देखिए इस तरह से सीधा सीधा पीठ वाले फंदे बुनेंगे। दो हो चुके हैं, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ये ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह। और इधर के फंदे मैं काउंटिंग कर लेती हूँ। ये देखिए, यहाँ पे दो, चार, छः, सात, सात फंदे कंधे के लिए, दो, चार, छः, सात, सात फंदे हम अपनी दूसरी बाजू के लिए। फुल स्लिप आपको ड्रेस बता रहे हैं, बहुत ही इजी और बहुत ही आसान सी आपको ड्रेस ये। ये देखिए, तीन, चार, पाँच, छः, सात। अब यहाँ पे ये वाले फंदे हम ऐसे ही सीधा सीधा बुनेंगे इस तरह से। तो इस ड्रेस को आप चार को, तीन को, चार को, पाँच को आप पहना सकते हैं। ये देखिए, अब हमने क्या करना है, यहाँ पे हम अपनी दो सिलाइयाँ सीधा सीधा बुनेंगे। वापस हम अपना इसमें उल्टी साइड से ग्रीन कलर लगाएँगे, क्योंकि बीच में भी हमने ग्रीन कलर को लगाना है। जैसे ही हम गले पे लगाएँ सेम तरीके से तो सबसे पहले मैं ये दो सिलाइयाँ सीधा सीधा बुन के कंप्लीट कर लेती हूँ। उसके आगे आपको दिखाती हूँ ग्रीन कलर कैसे लगाना है। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने बाजू के फंदे अलग करने के बाद यहाँ पे दो सिलाइयाँ बना ली हैं, यानी कि यहाँ पे चार सिलाइयाँ ये कंप्लीट है, क्योंकि जब हमने बाजू के फंदे अलग किए थे तो यहाँ पे हमने एक सिलाई उल्टी उल्टी बनाई थी, तो उसको लगा के दोनों तरफ की ये चार सिलाइयाँ हो चुकी हैं। अब वापस हम अपना इसमें ग्रीन कलर लगा देते हैं, तो दोनों साइड से हम इसमें उल्टा उल्टा ग्रीन से बनाएंगे। ये देखिए, दोनों साइड से हमने उल्टा उल्टा ग्रीन से बनाना है। तो चलिए ग्रीन से एक सिलाई बना लेती हूँ। वापस आपको आपको अपनी ये बाजू बता के बाजू बनाना बताऊंगी किस तरह से बाजू बनानी है। उसके बाद आपको इसका घेरा बनाना है। तो चलिए हम घेरा बना के भी लास्ट में आप बाजू को बना सकते हैं, जैसा आपको ठीक लगे आप उस तरह से इसको ड्रेस को इजी तरीके से बना सकते हैं। तो आइए कर लेते हैं इसको। तो ग्रीन की मैंने यहाँ पे एक सिलाई उल्टी उल्टी बना ली है, वापस अपना यही कलर लगा दिया है उल्टी साइड से। तो चलिए कर लेती हूँ इसको एक सिलाई। इसके बाद मैं आपको बाजू बताती हूँ। सबसे पहले बाजू को कंप्लीट कर लेती हूँ, उसके बाद इसका घेरा बनाना है। तो ये काफ़ी सुंदर हमारी बिल्कुल ही आसानी तरीके से ड्रेस बनने वाली है। ज़्यादातर हम सिलाइयों की हेल्प से ही ड्रेस को बनाते हैं। तो आइए हम यहाँ पे क्या करेंगे, तो इसको हम यहीं पे छोड़ेंगे और तीसरी सिलाई को ले लेंगे और यहाँ पे ये हम सबसे पहले अपना बाजू को बना लेते हैं। तो सभी फंदे को सिलाई पे ले लेते हैं। ये देखिए इस तरह से। ये देखिए, तो बाजू में हमने धागे को इस तरह से लगा देना है। ये देखिए, उल्टी साइड से या सीधी साइड से, दोनों साइड से कहीं से भी आप धागे को लगा सकते हैं। और घेरा बनाने के बाद में लास्ट में भी आप बाजू को कर सकते हैं, जैसा आपको अच्छा लगे आप उस तरह से बना सकते हैं। ये देखिए, अब हमने क्या करना है, ये देखिए यहाँ पे हमारे पास सात फंदे हैं, तो हम पहले फंदे को बनाएंगे। इसके बाद हम धागा पीछे कर रहे हैं और यहाँ पे हम एक फंदा अपना बढ़ा लेते हैं इस तरह से। बाजू में कई बार होता है कि बाजू पहनाने में थोड़ी सी दिक्कत होती है, थोड़ा ढीला ही बाजू को अच्छा लगता है। तो आठ फंदे हो चुके हैं यहाँ पे। अब ये देखिए इस साइड भी हम एक फंदा अपना बढ़ाएंगे, ये देखिए, तो यहाँ पे नौ फंदा हमने कर लिया है। सात फंदे थे, दो फंदे बढ़ा लिए हैं। उल्टी साइड से पूरी सिलाई को उल्टा ही बनाएंगे। तो एक सिलाई यहाँ पे हो चुकी है, दो सिलाइयाँ और इसी तरह से हम बना लेते हैं। अब कोई फंदा नहीं बढ़ाएंगे, नौ फंदा यहाँ पे हो रहा है। तो यहाँ पे ये दूसरी सिलाई को मैं बना रही हूँ इस तरह से, ये देखिए, और तीसरी सिलाई को भी बनाऊंगी। फिर इसके बाद आपको ये देखिए उल्टी साइड से उल्टा और सीधी साइड से सीधा। तो दो सिलाइयाँ हो चुकी हैं, तीसरी और बना लेती हूँ, फिर दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने तीन सिलाइयाँ बना ली हैं। तीन सिलाइयाँ बनाने के बाद हम अपना इसमें यहाँ पे बाजू में ग्रीन कलर लगा देते हैं। तो दोनों साइड की यहाँ पे छह सिलाइयाँ हमने बना ली हैं, ये देखिए। तो यहाँ पे मैंने ग्रीन कलर लगा दिया है। अब इस धागे को हम कट कर देंगे यहीं से इस तरह से, ये देखिए, और इसको हम यहाँ पे ऐसे अंदर की तरफ दबा लेंगे ताकि आपका धागा खुले नहीं, ऐसे। तो बाजू पे हम चौथी सिलाई पे अपना ग्रीन कलर लगा दिए हैं और एक सिलाई हम ग्रीन से बना लेंगे। तो यहाँ पे चार सिलाइयाँ हो जाएंगी, ये देखिए। और इसको हमने उल्टा बनाना है, ये देखिए। तो आइए बना लेती हूँ इसको। तो देखिए बना ली है हमने यहाँ पे ये।
अब सभी फंदों को हम यहाँ पे बंद करेंगे। सेम तरीके से दूसरी बाजू को बनाएँगे। ये देखिए, ऐसे हमने फंदे बंद कर देने हैं इस तरह से। तो चलिए कर लेते हैं फंदे सारे बंद और दूसरी बाजू को बना के कंप्लीट कर लेते हैं। इसके आगे आपको घेरा बताएंगे। लास्ट वाले धागे में हम तो देखिए इसी से हम निकालेंगे इसको इस तरह से। तो देखिए यहाँ पे बाजू बन के कंप्लीट है। सेम तरीके से दूसरी बाजू को कंप्लीट कर लेते हैं। ये देखिए, तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने दोनों बाजू अपनी बना के कंप्लीट कर ली है। ये देखिए, अभी इन्हें बाकी सिलना है और थोड़ी सी ही यहाँ पे सिलाई होगी इसकी। तो देखिए अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम अपना एक सिलाई पे फंदा बढ़ा लेते हैं। उसके बाद हम आपको इसमें नेट बताएंगे। तो यहाँ पे देखिए हम फंदा किस तरह से बढ़ाएंगे। पहले फंदे को उतार लिया है और ये देखिए हर फंदे से जाली डालते हुए हम यहाँ पे फंदा बढ़ा लेते हैं इस तरह से। ये देखिए जाली डालते हुए मैं यहाँ पे अपना फंदा बढ़ा रही हूँ। ये देखिए धागा अपनी तरफ और इस तरह से धागा अपनी तरफ किया और वूल को इस तरह से बनाया। तो उल्टी सिलाई को पूरा उल्टा बना लूँगी और यहाँ तक मैं ऐसे ही लास्ट वाले फंदे तक ऐसे ही अपना हर फंदे से फंदा अपना जाली डालते हुए ये देखिए बढ़ा लेती हूँ इस तरह से। आपको इसका घेरा बता रहे हैं। ये देखिए बिल्कुल इजी तरीके से घेरा बताएंगे। इसी कलर से हमने घेरा बनाना है। लास्ट में हम ग्रीन कलर लगाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे अपना हर फंदे से फंदा बढ़ा लिया है और यहाँ पे जाली डालते हुए मैंने फंदा बढ़ाया है। अब नीचे भी हम जाली इसमें डालेंगे, यानी कि नेट बनाएंगे। तो देखिए आप इसे केबल भी हम दूसरे टाइप के आपको यहाँ पे डिज़ाइन बताएंगे, जिस डिज़ाइन को आप किसी में भी आप डाल सकते हैं। तो देखिए आपको लड्डू गोपाल जी की ड्रेस में भी एक बहुत ही सिंपल सा प्यारा सा डिज़ाइन बता रहे हैं। तो यहाँ पे ये देखिए दो फंदा हम अपना उल्टा बना रहे हैं, पीछे धागा कर लेंगे, दो फंदे सीधे बनाएंगे।
दो फंदे मैंने सीधे बना लिए हैं और दो फंदा उल्टा बना लिया है। धागा हम अपनी तरफ करेंगे, ये देखिए ध्यान से आप, और हमने इस फंदे को छोड़ करके इससे आगे वाले फंदे को इस तरह से बनाना है। ये देखिए बहुत ही सिंपल सा, और ये देखिए धागा अपनी तरफ है और यहाँ पे हमारी नेट बनेगी, यानी कि केबल हम इसको बोल सकते हैं। तो देखिए मैंने पहले फंदे को छोड़ के इसके दूसरा वाला फंदा बनाया है, फिर हमने ये देखिए बुन लिया ये, और इसी से हम फिर से इस फंदे को, अब हमने जाली नहीं डालनी है, ये देखिए इस तरह से बुन लेना है। अब दोनों फंदों को एक साथ निकालेंगे, ये देखिए इस तरह से। अब हमने क्या करना है, धागा पीछे ही रहने देना है। अब यहाँ पे ये देखिए दो फंदे हमारे हैं, तो दो फंदे पहले फंदे को छोड़ के इससे पीछे वाला फंदा हमने पीछे की तरफ से बनाना है। ये देखिए पीछे की तरफ से बिल्कुल सिंपल सा है, बहुत ही इजी तरीके से बन जाता है। तो यहाँ पे मैंने जाली नहीं डाली है अभी, मैं आपको बताऊंगी किस तरह से जाली बनानी है। तो देखिए पहले फंदे को छोड़ के लास्ट वाला फंदा बुन लिया है। इसके बाद हम इसको भी ये देखिए ऐसे बुन लेंगे। ये भी हमने बुन लिया। दोनों फंदों को एक साथ अब हम निकालेंगे। अब धागा अपनी तरफ करेंगे, यहाँ पे भी हमने नेट बनानी है इस तरह से, ये देखिए ऐसे। अब इसके बाद हम चार फंदा अपना एक फंदा बन चुका है जाली डालते हुए। तो देखिए दो तीन चार, चार फंदे हो गए हैं। फिर से मैं आपको बता रही हूँ, ये देखिए ध्यान से आप, धागा अपनी तरफ कर लिया है और यहाँ पे अपनी तरफ धागा करके इस फंदे को छोड़ के इससे आगे वाला फंदा, पीछे वाला, सॉरी पीछे वाले फंदे को हम ये देखिए बनाएंगे इस तरह से। थोड़ा सा वीडियो लंबा हो जाएगा, पर प्लीज़ वीडियो पूरा देखें, अच्छे से आपको बिल्कुल समझ में आ जाएगा। यहाँ पे मैंने पहले आगे वाला फंदा छोड़ दिया है, पीछे वाला फंदा मैं बुन रही हूँ और धागा देखिए अपनी तरफ है। और यहाँ पे ये देखिए इस तरह से हम इसको जाली डालते हुए बनाएंगे, यानी कि नेट डालते हुए, और अब इस फंदे को इस तरह से बुन देंगे। तो यहाँ पे ये देखिए हमारा फंदा भी बढ़ चुका है और हमने नेट भी बना ली है। ये देखिए अब हमने क्या करना है, आगे वाले फंदे में देखिए इस फंदे को छोड़ेंगे और पीछे की तरफ से एक को छोड़ के इससे पीछे वाले फंदे से बुनेंगे। ये देखिए इस तरह से ऐसे। यहाँ पे हमने जाली लास्ट में डालनी है, ये देखिए ऐसे।
तो ये बुन लिए इस तरह से। अब धागा अपनी तरफ कर लेंगे और यहाँ पे हम अपना नेट बना देंगे लास्ट में। तो देखिए बिल्कुल सिंपल सा तरीका है। जब ये अच्छे से बन के कंप्लीट हो जाएगी तब आपको दिखेगी ये। तो देखिए यहाँ पे नेट बनाते हुए एक फंदा सीधा आ चुका है। तो इसके बाद हम दो, तीन, चार, चार फंदे फिर से बना लिए हैं। यहाँ पे छः फंदा भी ले सकते हैं और आप सात फंदा जैसे भी आप बनाना चाहें आप उस तरह से बना सकते हैं। तो देखिए फिर से मैं एक बार और आपको दिखा रही हूँ। धागा मैंने चार फंदे सीधे बनाने के बाद धागा अपनी तरफ किया है। अब इस वाले फंदे को छोड़ेंगे और आगे वाले फंदे को बनाएंगे जाली डालते हुए। ये देखिए आप देख सकते हैं ऐसे। फिर लास्ट में हमने ये फंदा भी ऐसे बुन देना है। अब ये दोनों फंदों को हम सिलाई के नीचे निकालेंगे। अब ये देखिए धागा पीछे ही रहेगा और हम पीछे की तरफ से लास्ट वाले को पीछे की तरफ से लेंगे, एक फंदा छोड़ के और दूसरे फंदे को लास्ट वाले को ऐसे बनाएंगे। ये देखिए बहुत ही इजी सा और बहुत ही सिंपल सा है। और ये भी हमने बना लिया। अब दोनों फंदों को छोड़ेंगे और यहाँ पे अब अपनी नेट बनाएंगे इस तरह से। तो यहाँ पे इन फंदों में भी सेम तरीके से बना लेती हूँ उल्टी सिलाई को, फिर आपको दिखा देती हूँ कैसे बनानी है। तो देखिए लास्ट में मैं आपको फिर से बता रही हूँ। ये देखिए धागा मैंने अपनी तरफ किया है और यहाँ पे इस फंदे को छोड़ के और इससे पीछे वाले फंदे में ये देखिए ऐसे बनाना है। बिल्कुल सिंपल सा तरीका है इस तरह से। ये देखिए तो हमने पहले फंदे से बुन लिया, अब हमने आगे वाले फंदे में से भी ये फंदा बुन लिया है। अब दोनों को एक साथ निकालेंगे और धागा अब लास्ट में अब धागा पीछे ही रहने देंगे। अब इनको हम पीछे की तरफ से ये देखिए ऐसे, और अब आगे वाला बुन लेते हैं ऐसे। अब हमने क्या करना है, धागा अपनी तरफ करना है या हम पे चार फंदों में अपना बना के नेट और लास्ट वाले फंदे में भी यहाँ पे इस साइड भी नेट बना देनी है, क्योंकि इस, इस साइड तो हम बना ले रहे हैं और हमने इधर भी बना दी है। इसके बाद हम यहाँ पे दो, तीन और ये चार, चार फंदे हो चुके हैं। अब दो फंदा को उल्टा बुन लेते हैं और उल्टी सिलाई में हमने कुछ नहीं करना है, पूरी सिलाई को उल्टा ही बनाते हुए कंप्लीट करेंगे। ये देखिए इसमें हमने कुछ नहीं करना है, उल्टी सिलाई को पूरा उल्टा ही बनाएंगे। तो आइए मैं उल्टी सिलाई को बना लेती हूँ। सीधी सिलाई पे एक बार आपको फिर से दिखा देती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे उल्टी सिलाई को बना लिया है। अब फिर से हम सीधी सिलाई पे हैं। तो सीधी सिलाई पे एक बार आपको फिर से समझा रहे हैं। इसी तरह से हमने पूरा घेरा बनाना है। ये देखिए दो फंदा उल्टा बनाएंगे। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, ये देखिए अब हमने तीन फंदा सीधा बनाना है, एक, दो, और ये बढ़ चुका है, इसको भी हम सीधा बुन लेंगे। अब हमने क्या करना है, वापस हमने सेम तरीके से ये देखिए यहाँ पे हमारी, ये देखिए देख सकते हैं आप नेट बन चुकी है। अब ये देखिए धागा मैंने अपनी तरफ किया है और उससे पहले एक फंदे को छोड़ने के बाद पीछे वाले फंदे में हमने इस तरह से सिलाई को डाला है और आगे वाला फंदा भी अभी हम निकालेंगे नहीं फंदों को, और आगे वाले फंदे में इस तरह से बुन देना है। अब दोनों को एक साथ बनाए गिरा देंगे। तो यहाँ पे नेट बन चुकी है। अब ये देखिए यहाँ पे पहले फंदे को छोड़ेंगे और लास्ट वाले फंदे में हम ऐसे पीछे की साइड से, पीछे ही है हमारा धागा, पीछे की साइड से ये देखिए पीछे की साइड से इस तरह से हमने लास्ट वाला फंदा बुन लिया है। अब आगे वाला फंदा भी हम ऐसे सीधा बुन लेंगे। ये देखिए अब नेट वाले फंदे पे ही देखिए आगे जितना भी हम बनाते हुए जाएंगे उसी तरह से यहाँ पे नेट अपनी दिख जाएगी। तो इस पे हमने अपनी नेट बना देनी है इस तरह से। ये देखिए दो तीन चार और ये देखिए पाँच और ये छः फंदा हो चुका है। अब ये देखिए यहाँ पे अपनी फिर से उसी तरह से नेट बनाएंगे। आगे वाला फंदा छोड़ने के बाद इसके लास्ट वाले फंदे में हमने सिलाई को इस तरह से डाल लेना है और बना देना है। अब इसको आगे वाले फंदे को भी बुनेंगे। ये देखिए अब धागा पीछे ही रहने देंगे और पीछे वाले फंदों में पीछे से लास्ट वाला फंदा लेंगे और आगे वाला फंदा भी इस तरह से बुन लेंगे। अब यहाँ पे फंदा अपना तरफ करते हुए नेट बना लेंगे। ये देखिए इस तरह से जो बढ़ चुका है फंदा उस पर लास्ट में नेट बनानी है। तो आइए इसी तरह से आपने पूरा घेरा इसका बनाते हुए जाना है। तो थोड़ा सा बना लेती हूँ, इसके बाद आपको दिखा देती हूँ फिर। तो देखिए फ्रेंड्स हमने इस तरह से इसका घेरा बनाया है। तो यहाँ पे देखिए मैं दिखा देती हूँ कितनी नेट मैंने बना ली है। एक दो तीन चार पाँच छः। अभी हम इसी तरह से दो दो सिलाइयाँ और बना लेते हैं और इसका काफ़ी बड़ा इसका घेरा हो जाएगा। और देखिए किस तरह से ही बहुत ही प्यारी सी, और किसी में भी आप इसको डाल सकते हैं। ये देखिए इस तरह से हमारा ये डिज़ाइन आया है, बहुत ही प्यारा लग रहा है और बनाने में तो बिल्कुल ही इजी है ये। ये देखिए अब उभरने लग गया है इस तरह से।
यहाँ पे ये देखिए, आप देख सकते हैं, और जो फंदे बढ़ते हुए जा रहे हैं वो हम देखिए बीच में इनको सीधा सीधा बुन रहे हैं। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, दो सिलाइयाँ और इसी तरह से बनाएंगे। छह सिलाइयाँ बना चुके हैं। उसके बाद हमने अपना लास्ट में ग्रीन कलर लगा के, ये वाला कलर लगा के उल्टी सिलाइयाँ चाहे तो आप दो बना लें, चाहे तीन बना लें, और उसके बाद सभी फंदों को एक साथ घटा लें। अगर आप कंगूरा बनाना चाहते हैं तो वो भी आप बना लें, क्योंकि काफ़ी मैंने वीडियो में अपना डाला हुआ है। इस तरह की ड्रेसेस मैंने कंगूरे वाली डाली हुई हैं। चाहे आप एक फंदे को जो हम बुनते हैं कई बार, इस तरह से एक फंदे को तीन बार बुनाया, चाहे चार बार, इस तरह की लेस बना सकते हैं, और चाहे सभी फंदों को एक साथ घटा सकते हैं। जैसा आप ठीक लगे आप उस तरह से इसका नीचे का कंगूरा बना सकते हैं। तो यहाँ पे अभी मैं इसको थोड़ा सा और बना लेती हूँ घेरा इसका, दो सिलाइयाँ, और इसके बाद आपको सभी फंदों को ग्रीन कलर लगाते हुए यहाँ पे फंदे घटा देने हैं। तो देखिए एक बार आपको डिज़ाइन को बता देती हूँ किस तरह से हमने बनाया है। बहुत ही सिंपल तरीके से और इजी तरीके से मैंने ड्रेस को बनाया है। कोई भी वूल लेके आप बना सकते हैं। यहाँ पे मैंने ये सॉफ्ट वाली तीन धागे वाली वूल ली हुई है। आप जो वूल में बनाना चाहें उस तरह से आप बना सकते हैं। तो देखिए, तो देखिए एक बार आपको बता रही हूँ डिज़ाइन को। ये देखिए ये किस तरह से हमने बनाया है। धागा अपनी तरफ किया और यहाँ पे पहले फंदे को छोड़ेंगे और इसमें आगे वाला फंदा, यानी कि चार फंदों का ये डिज़ाइन है हमारा। तो पीछ लास्ट वाला फंदा हमने बुन लिया है। अब आगे वाला फंदा हम इस तरह से बुन लेंगे और यहाँ पे हमारी जाली डल चुकी है। अब ये देखिए इस तरफ हमने कैसे जाली बनानी है। ये वाला फंदा हम पीछे की साइड से, पीछे ही है हमारा धागा, ये देखिए आप देख सकते हैं। और पहले हम लास्ट वाला फंदा बुनेंगे, फिर इसके बाद हम आगे वाला फंदा बुन लेंगे। इसके बाद हमने दोनों धागों को निकाल देना है। अब धागा अपनी तरफ करेंगे। यहाँ पे हमने अपनी नेट बनानी है इस तरह से। ये देखिए बहुत ही सिंपल सा डिज़ाइन है और किसी में भी आप इसको डाल सकते हैं। बहुत ही प्यारा लग रहा है और ड्रेस में तो काफ़ी सुंदर लग रहा है हमारे गोपाल जी की में। ये देखिए, तो चलिए इसी तरह से इसको बनाते हुए कंप्लीट कर लेते हैं।